जादूई दर्वाजा चलने लगी मोहन उस गाय के पास गया और उसने उसे प्यार किया शाम को जब मोहन अपनी गायों को घर लेकर जाने लगा तब वह गाय भी उसके साथ चल पड़ी अरे यह तो हमारे साथ चल रही है चलो कोई बात नहीं शायद उसे ढूंता हुआ कोई आ जाएगा तब तक मैं इसका ध्यान रखूँगा मैं इसे पानी पिलाओंगा मैं इसे खाने कर दूँगा और इस तरह काफी दिन बीद जाने तक भी वह गाय रोज मोहन की गायों के साथ रहती मोहन उसे रोज चराने ले जाता और रोज शाम को वापिस ले आता लेकिन कुछ दिन बाद वह गाय दिन को गाय हो जाती और शाम को फिर से वापिस आ जाती अरे यह चक्कर क्या है यह रोज इस तरह चली जाती है और शाम को वापिस आ जाती है शायद कोई जगा है जो इसे याद आती है चलो पीछा करके देखता हूँ मोहन ने उस गाय का पीछा किया और देखा कि गाय एक पेड़ के नीचे जाकर ख़ड़ी हो जाती है वहाँ एक सोने का दर्वाजा है जर्वाजा फुम्ते भी गाय उसके अंदर चली जाती है मोहन भी उसके पीछे पीछे जाता है अंदर का नजारा देख toward highland हो जाता है वहाँ एक बगीचा था यहाँ पे सब कुछ सोने का था पेड सोने के, पत्ते सोने के, बूल सोने के थोड़ी आगे जाकर गाये वापिस मोहन की तरह मुड़के कहती है मोहन तुम बहुत अच्छे हो मुझे तुम्हारा विभार बहुत अच्छा लगा तुमने मेरे साथ बहुत अच्छा विभार किया तुमने मेरा ध्यान रखा पर ये ही मेरा घर है, यहां सब सोने का है, कितना सोना तुम्हें चाहिए तुम ले जाओ मोहन बहुत खुश हुआ और वहां से थोड़ा सा सोना लेकर चला गया और उसने गाय का धन्यवाद किया सीख, अच्छे वेभार काफल हमेशा अच्छा ही मिलता है एक गाओं में राजन नामकाएक आदमी अपने बेटे चिंटू के साथ रहता था राजन पढ़ा लिखा नहीं था, जिस वज़ासे उसे कहीं अच्छी नौक्री नहीं मिली थी राजन गन्ने का रस पेज़कर अपने परिवार की गुजर बसर किया करता था लेकिन वो अपने बेटे चिंटू को अच्छी सिक्षा देना चाहता था इसलिए उसने गाओं के पास के स्कूल में अपने बेटे चिंटू की एडमीशन करा रखी थी चिंटू बड़े ही लगन से स्कूल में पढ़ाई किया करता था और चुट्टी होने पर वो अपने पिता के साथ गन्यकारस बेचने में उनकी मदद करता था एक दिन जब चिंटू स्कूल से वापिस घर आ रहा था तो उसने देखा कि स्कूल से घर जाने वाला रास्ता बंध हो गया था क्यूंकि वहाँ पर एक बहुत बड़ा पेड आकर गिर चुका था इसलिए उससे अब जंगल के रास्ते से जाना पड़ रहा था ओ हो अब तो बांस के जंगल वाले रास्ते से जाना पड़ेगा लेकिन चिंटू जब बांस का जंगल पार करके शहर की और पहुंचा तो उसने वहाँ पर एक आईस्क्रीम के ठेले पर कुछ बच्चों को आईस्क्रीम खाते हुए देखा चिंटू का आईस्क्रीम खाने का बहुत मन किया लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे तो उसने सोचा कि वह अपने पिता के पास जाकर आईस्क्रीम खाने के लिए कहेगा अगले दिन चिंटू छुटी होने के कारण अपने पिता के साथ गन्ने का रस बेचने जाता है और जब शाम को वह घर वापिस आ जाते हैं तो चिंटू की नज़र ठेले पर पड़ी बरफ और बचे हुए गन्ने के रस बर पड़ती है वो अपने पिता से कहता है पापा क्यों ना हम इस बचे हुई बरफ की कुलफी बनाए कल तक वैसे भी ये बरफ पिखल जाएगी और कुछ काम नहीं आएगी चिंटू की बात सुनकर उसके पिता कहते हैं हाँ बेटा ठीक है एक वार कोशिश करके देखते हैं चिंटू अपने पिता के साथ मिलकर घर में ही कुलफी बनाना शुरू कर देते हैं और कुलफी बनाते ही चिंटू कहता है पापा कर घर आते हुए मुझे कुछ बांस के तुकड़े मिले थी हम उसे सजावट के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं चिंटू के पिता उसकी बात मान लेते हैं और वो बांस के सांचे में गन्ने का रस भर कर कुलफी जमा देते हैं और उसके उपर बांस के टुकडों को उबाल कर उनसे सजावट कर देते हैं जिससे उनकी बांस और गन्ने के रसकी बहुत इच्छी कुलफी बनकर तैयार हो जाती है और वो दोनों खुशी-खुशी उसे खाने लगते हैं चिंटू गन्ने के रसकी आइसक्रीम खाकर बहुत खुश होता है और अगले दिन से चिंटू के पापा गन्ने के रसके साथ साथ गन्ने के रस और बांस की कुलफी बेचना भी शुरू कर देते हैं जो सब लोगों को बहुत अच्छी लगती है एक समय की बात है एक गाओं में सुशील नाम का एक आदमी अपनी बेटी मोना के साथ रहता था मोना बहुत ही होश्यार और नेक लड़की थी उसे पढ़ने लिखने का बहुत शौंग था मोना ने अपनी सिक्षा गाओं के स्कूल में ही की थी जहां वो हर सार प्रस्थम आती थी सुशील एक अनपड किसान था लेकिन वो अपनी बेटी को पढ़ाना चाता था स्कूल में सिक्षा ख़तम होने के बाद मोना को कॉलेज में एडमिशन के लिए जाना पढ़ रहा था मोना की आगे की पढ़ाई के बारे में सुशील को चिंता होने लगी अब तो मोना को आगे पढ़ाने के लिए मुझे स्कूल से शेहर भेजना पढ़ेगा लेकिन वहां तो बहुत पैसे लगेंगे चलो जाकर देखता हूँ अगले दिन सुशील सेहर जाकर कॉलेज के प्रिंसिपल से मिलता है और उनसे मोना की एडमिशन की बात करता है मोना की माक्षिट देखकर और सुशील की बाते सुनकर कॉलेज के प्रिंसिपल उससे कहते हैं देखो तुम्हारी बाते मिलकु ठीक है तुम्हारी बेटी के नमबर अच्चे हैं और तुम उसे पढ़ाना भी चाहते हो लेकिन इस कॉलेज में पढ़ाने के लिए तुम्हें कम से कम इतनी फीस तो देनी ही पड़ेगी क्या तुम दे पाओगे जी सर मैं गरीब बेशक हूँ लेकिन अपनी बेटी को पढ़ाने के लिए मैं कुछ भी करूँगा आप बस उसकी एडमिशन कर दीजिए तो ठीक है दो दिन बाद तुम पैसे लेकर आ जाना बाखी सारी फॉर्मेल्टी अभी बाहर जाकर पूरी कर लो सुशील फॉर्मेल्टी पूरी करके घर आ जाता है लेकिन उसे चिंता थी कि वो दो दिन बाद कैसे इस कॉलेज की फीस जमा करेगा सुशील इसी चिंता में सो जाता है लेकिन सोने के बाद सुशील को एक जादूई देवी दिखाई देती है जो की उससे कहती है सुशील उठो, मैं तुम्हारी भावनाओं की कदर करती हूँ मैं जानती हूँ कि तुम अपनी बेटी को पढ़ाना चाते हूँ और वो देवी ऐसा कहते ही गायव हो जाती है तभी अचानत सुशील की नीन खुल जाती है और वो सपने के बारे में सोचने लगता है तभी उसे जमीन पर कुछ चमकता हुआ नजर आता है वो ये देखकर हैरान हो जाता है कि ये तो उसी स्कूल का मॉडल था जो उसे वो देवी देना चाहती थी सुशील उठकर देखता है तो वो पूरा सोने का बना हुआ था अब सुशील समझ जाता है कि देवी ने उसे सोने का स्कूल देखकर उसकी मदद की है सुशील अगले ही दिन वो सोने के स्कूल का मॉडल शहर एक सुनार के पास गिर्वी रख देता है सेड़ जी मैं ये सोने के स्कूल का मॉडल आपके पास गिर्वी रखना चाता हूँ मुझे बस अपनी बच्ची की सिक्षा के लिए कुछ पैसे चाहिए अहां ठीक है ठीक है भाया ये तो खरे सोने का है हां लेकिन पैसे वापिस ना करोगे तो मैं इसे बेज दूँगा अरे नहीं नहीं सेड़ जी मैं समय पर आपके पैसे वापिस कर दूँगा और इस तरह सोने के स्कूल से मिले पैसों से वो अपनी बेटी की शहर के कॉलेज में एमिशन करवा देता है और बड़ी मेहनत करके जल्दी ही सुनार के पैसे वापिस कर देता है और वो सोने का स्कूल वापिस लेकर अपने घर में सजा देता है और इधर उसकी बेटी मोना पड़ लिकर एक बहुत बड़ा ओफिसर बन जाती है अब सुशील के सभी सपने पूरे हो चुके थे सुशील उस सोने के स्कूल का धन्यवाद करता है और साथ ही साथ देवी सरसोती का भी जिन्होंने उसकी सोने का स्कूल देकर मदद की थी एक गाओं में राजू नाम का एक रिक्षा वाला रहता था वो अपने बाकी साथियों की तरह जगन सेड़ से किराय पर रिक्षा लेकर चलाया करता था और शाम को आकर रिक्षा जगन सेड को वापिस कर दिया करता था और साथ में उसका किराया भी देता था राजू को रोज जगन सेड को किराया देना पड़ता था चाहे उसकी कमाई हो या ना हो एक दिन जब राजू शाम को रिक्षा लेकर वापस आया तो उसने जगन सेट से कहा सेट जी आज मैं आपको किराय नहीं दे सकता क्यों भाई क्या बात है आया तो बड़ा लेट है तू सेट जी आज काम बहुत कम हुआ और साथ में टायर भी पंक्चर हो गया था सारे पैसे नई ट्यूब लगाने में लग गए अबे तो मैं क्या करूँ हैं तुमसे इतना कम किराय लेता हूँ उस पे भी तुमारा ये हाल है और सुन लो तुम लग अब कल से किराय बढ़ा दिया है मैंने रिक्षे का अब तुम लोगों को पचास रुपे जादा देने पड़ेंगे हां जगन सीट की ये बाद सुनकर सभी रिक्षा वाले परेशान हो जाते हैं क्या मुसीबत है यार एक तो पहले ही काम नहीं है अब किराय भी बढ़ा दिया अब राजू तुम चुपने ही रह सकता था क्या अरे यार कर्मू इसमें मेरी के गलती है जो हुआ मैंने सची तो बताया ना अच्छा चल ठीक है जो भी अब देखते हैं कर्मू और राजू बड़े परेशान होकर अपने घर की और चल पड़े तभी सामने से उनका दोस्ट चमन आ गया चमन कूड़ा बीनने का काम करता था चमन ने उनसे पूछा अरे क्या हुआ भाई कहा जा रही है जोड़ी बड़ी उदाज सी राजू और कर्मू ने चमन को सारी बात बताए उनकी बात सुनकर चमन ने उनसे कहा अब भाई देखो अब मेरे पास एक आइडिया है अगर तुम कर सको तो बताओ चमन क्या आइडिया है अरे भाई राजू देख तू तो बड़ा कारीगर इंसान है अब मेरे पास ना भहुत सारी खाली बोत ले पड़ी है प्लास्टिक की अब उन्हें को लेता तो है नहीं अब ऐसे मैं कच्रे में फैग नहीं सकता अगर तुम चाहो तो उनका बहुत बड़िया इलेक्ट्रिक रिक्षा बना दो कर्मू और राजू को चमन का आइडिया बहुत अच्छा लगता है वो अगले ही दिन से इलेक्ट्रिक रिक्षा बनाने का कांग फुरू कर देते हैं वो प्लास्टिक की बोतलों को जोड़कर उनका बहुत अच्छा रिक्षे का फ्रेम बनाते है कर्मू अपने घर से एक पुरानी इलेक्ट्रिक मोटरल ले आता है और एक हपते के अंदर ही उनका इलेक्ट्रिक रिक्षा बनकर तयार हो जाता है और वो जब उसे बजार में लेकर निकलते हैं तो सभी लोग देखकर हैरान है जाते हैं उनके इलेक्ट्रिक रिक्षा के चर्चे सारे गाउं में होने लगते हैं अब कर्मू के प्लास्टिक की बोतल वाले एलेक्टिक रिक्षे के जर्चे शेहर तक पहुंचाते हैं कई NGO आकर उनके प्लास्टिक बोतल के रिक्षा देखर उसकी तरीफ करते हैं और उनकी मदद भी करते हैं और उन्हें प्लास्टिक बोतल का रिक्षा बनाने के लिए प्रोश सहन करते हैं अब कर्मूर राजू ने अपनी प्लास्टिक बोतल का रिक्षा बनाने की फैक्तरी खोल ली थी जिसमें चमन ने भी उनकी काफी मदद की इस तरह से एक आइडिया ने उनकी जिन्दगी ही बदल दी और साथ में प्लास्टिक के कच्रे का सही इस्तेमाल भी होने लगा एक गाउं में विनोध नाम का एक आदमी रहता था वो बहुत ही गरीब था उसके पास खेती के लायक अपने बुजुर्गों की दी गई थोड़ी सी जगा थी वो उसी में काम करके अपने परिवार का गुजारा किया करता सा उसकी आदी से जारा जमीन बंजर थी इसलिए उसका गुजारा बहुत मुश्किल से चड़ा करता था उसकी बीवी और बच्चे हमेशा उससे शिकायत करते रहते थे अजी ऐसी कैसे गुजारा चलेगा बच्चे बड़े हो रहे हैं कोशिश करके तो देखिए हो सकता है बंजर जमीन पर भी अनाजुग जाए तुम ठीक कह रही हो रमा मैं कल ही वहाँ पर कोशिश करता हूँ शायद हमारी किसमत ही खुल जाए अगले ही दिन से विनोध ने अपनी बंजर जमीन पर काम करना शुरू कर दिया वो रोज खुदाई के ओजार ले जाकर अपनी बंजर जमीन को फोड़ने लगा और वहाँ से पत्थर आदी साफ करने लगा उसकी यह हरकत देखकर गाओं के सभी लोग उसका मजाक उडाने लगे एक दिन जब गाओं के जमीदार वहाँ से गुजरे तो उन्होंने भी उसका मजाक उडाते हुई विनोध से कहा आरे ओ विनोद वा ये क्या कर रहा है तू अब इस धर्ती पे कुछ नहीं उगने वाला इसलिए तो हमारे बुजुर्गों ने ये जगा तुम्हारे बुजुर्गों को देती थी काहे अपना दिमाग खराब कर रहा है आप बात तो ठीक कह रहे हैं जमिदा साहब लेकिन शायद क्या पता यहां पर खेती हो जाए अरे ठीक है भीया जो तुम्हारी मर्जी चाहे करो विनोद को उस जगा पर मेहनत करते काफी समय हो गया एक दिन सुबह जब वहां पर खुदाए करने लगा तभी अचानक उसे ऐसे लगा कि जैसे उसका कुदाल किसी लोहे से टकराया है अरे यह आवाज कैसी विनोद आवाज वाली जगा से पत्थर हटाने लगा और जैसे ही उसने वहां से पत्थर हटाए तो वो देखकर हैरान रह गया उस धर्ते के नीचे एक गाला तवा दबा हुआ था अरे यह क्या तवा चलो निकाल कर देखता हूँ खाना पकाने के ही काम आएगा विनोद ने वहां से उस तवे को निकाला और घर आकर अपनी बीवी रमा को सारी बात पताई यह हमारे बुजुरकों की निशानी है मैं तो इसे सिम्हाल कर रखूंगा और ऐसा कहकर जैसे ही विनोद उस तवे को एक साइड में रखने लगा तभी तवे से आवाज आई विनोद अरे यह तवा तो बोलता है हाँ विनोद मैं एक जादूई तवा हूँ अगर तुम मुझ पर अनाज का एक दाना रखोगे तो उस दाने की लाखो रोटियां बन जाएंगी ऐसा सुनते ही विनोद ने उस तवे को अपने आग जिला कर उसके उपर रख दिया और थोड़ा सा आटा लाकर उसके उपर रखा देखते ही देखते वहां रोटियों का धेर लग गया यह देखकर विनोद और उसकी वीवी हैरान रह गए अब उन्होंने सबजें काटकर उस पर रखी तो वहां पर पकी हुई सबजें का धेर लग गया विनोज और उसके परिवार ने खूब सारी रोटियां खाई और बाकी रोटियां पूरे गाउंवालों को खिला दी अब उनके दिन बदल चुके थे विनोज ने गाउं के बाहर सड़क पर एक धाबा खोल दिया और उस जादूई तवे की बदावलत सबको पेट भर कर खाना खिलाने लगा और वो खाने के बदले किसी से पैसे नहीं मांगता था जो जिसके मन में आये वो ले लेता था क्योंकि जादूई तवे की यही शर्त थी कि वो बिना स्वार्थ के उसका इस्तेमाल करेगा विनोद अगर तुम मेरा ऐसे ही इस्तेमाल करोगे तो मैं तुमें हमेशा तरक्यों और समरिद्धी दूँगा समझे